Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस का बयालीसवां वीडियो है। जैसा कि दोस्तों मैं M P work two three U P T G T P G T U P L T grade B P S C T R E four and सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए डेली बेसिस से प्रैक्टिस बिल्कुल फ्री में करा रही हूँ। जैसा कि दोस्तों जो अभी प्रेजेंट में आया हुआ है, जो एम पी टेट का जो नोटिफिकेशन आया हुआ है, तो उसमें Physical Education का कहीं नाम नहीं दिख रहा है। अभी मेन एग्जाम का नोटिफिकेशन नहीं आया है वर्क टू थ्री का, एंड जो B P S C T R E four है वो जल्द ही उसका नोटिफिकेशन आएगा, तो आप तैयारी में लगे रहिए। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले मैं पिछले वीडियो का एक क्वेश्चन का डाउट क्लियर करती हूँ, जो इस, जो कि क्वेश्चन था कि भारत का कौन सा क्रिकेटर जो है एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा शतक लगाया हुआ है। तो दोस्तों जैसे कि पिछले के अकॉर्डिंग उसका आंसर सचिन तेंदुलकर था, उनचास शतक लगाए हुए हैं, बट प्रेजेंट में विराट कोहली ने पचास शतक लगाए हुआ है, इसलिए वो उस ऑप्शन में मैंने पिछले के अकॉर्डिंग सचिन तेंदुलकर को राइट किया था, बट उसमें विराट कोहली राइट होगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। आज का क्वेश्चन नंबर वन है, विश्व का सबसे तेज धावक उसेन बोल्ट किस देश का था? तो दोस्तों वह उसेन बोल्ट जो है जमैका का था। ठीक है, उसेन बोल्ट जमैका का निवासी था। और उसेन बोल्ट जो है जमैका का एथलीट था जो तीन गोल्ड तीन ओलंपिक में प्राप्त किया था, जैसे कि दो हज़ार आठ, दो हज़ार बारह, दो हज़ार सोलह, तीनों ओलंपिक में तीन तीन गोल्ड यानी कि ट्रिपल ट्रिपल भी इन तीन हैट्रिक लगाने वाला यह प्रथम खिलाड़ी है। और इन्होंने सौ दो सौ मीटर दौड़, चार गुणे सौ मीटर रिले रेस में तीन बार स्वर्ण पदकों की हैट्रिक बनाने वाले विश्व के एकमात्र एथलीट हैं। क्वेश्चन नंबर टू है कि पैथोजिन जो सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायी होता है यह फैलता है। तो यह दोस्तों रीनो वायरस के द्वारा फैलता है, जो सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायी है, रीनो वायरस से फैलता है। एंड इसमें जो पोलियो है यह वायरस यह रोम निस्यंदी विषाणु के कारण होता है। विषाणु मुंह या नाक के रास्ते से शरीर में प्रवेश करता है और आंत में आश्रय लेने के बाद रक्त प्रवाह में आ जाता है। इसे सिर दर्द, ज्वर, वमन आदि लक्षण होते हैं। क्योंकि ल्यूकीमिया जो है एक धातु रक्त रोग है, इसमें रोग श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या बहुत अधिक बढ़ जाती है ल्यूकीमिया में, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, खाद्य पदार्थों के परीक्षण हेतु निम्न में से कौन सा प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों खाद्य पदार्थों के परीक्षण के लिए प्रयोग होता है बेंजोइक अम्ल। ठीक है, खाद्य पदार्थों के परीक्षण के लिए बेंजोइक अम्ल का परीक्षण के द्वारा किया जाता है। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब है कि खाद्य पदार्थों के परीक्षण हेतु या खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। इस अम्ल में खाद्य पदार्थ काफ़ी दिनों तक उसी अवस्था में बना रहता है। एंड जो आपका एसिटिलीन है, एसिटिलीन जो है फलों को पकाने में काम आता है। एंड जो सोडियम कार्बोनेट है वह कपड़े धोने में इस्तेमाल होता है। और जो सोडियम क्लोराइड है एन ए सी एल, यह खाने का नमक को हम सोडियम क्लोराइड कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, अग्नाशय के पाचन, पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन निम्न में से कौन है? तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको क्वेश्चन ऐसा पूछा है कि आप थोड़ा ध्यान देंगे तो आंसर दे देंगे। जैसे कि रेनिन और पेप्सिन, ये दोनों जो है पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज, ये तीनों अमाशय यानी स्टोमच से स्रावित होने वाले एंजाइम है। और जबकि जो ट्रिप्सिन है ये एंजाइम है आपके अग्नाशय से, जैसे कि एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन, ये तीनों एंजाइम आपका अग्नाशय से स्रावित होते हैं। जबकि यहाँ पे हार्मोन पूछा है, यहाँ पे सभी हार्मोन है, सिक्रेटिन जो है सभी आपके एंजाइम है, सिक्रेटिन एक हार्मोन है जो अग्नाशय से स्रावित होता है, जो प्रथम खोजा गया हार्मोन भी है। जो ये सिक्रेटिन क्या होता है कि अग्नाशय के जो पाचक रस हैं यानी कि एंजाइम्स हैं, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन, उसको उत्तेजित करने वाले हार्मोन है सिक्रेटिन। क्वेश्चन नंबर फाइव है, साइनोकोबालामिन है। तो दोस्तों साइनोकोबालामिन जो है विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है। साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है। तो दोस्तों पोलियो का वायरस जो है दूषित भोजन तथा जल के द्वारा भोजन में प्रवेश करता है। यह विषाणु मुंह या नाक के रास्ते शरीर में प्रवेश करता है और आंत में आश्रय लेने के बाद रक्त प्रवाह में आ जाता है। इसे सिर दर्द, ज्वर और वमन आदि प्रकट होते हैं। इससे शरीर, शरीर इससे बचने हेतु रोग प्रतिकारक पदार्थ का निर्माण करने लगता है, जिससे विषाणु मर जाता है और रोगी पूर्णतः सही हो जाता है। इसे रोगी में इस रोग की असंक्राम्यता उत्पन्न हो जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो आप सबको पता है दोस्तों, यकृत यानी कि लीवर में पित्त रस का निर्माण होता है, जो वसा के पाचन में सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, मिलान करना है आपको।
तो यहाँ पे लैक्टिक अम्ल जो है वो दूध में पाया जाता है, तो ए का थ्री हो जाएगा, ठीक है, ए का थ्री हो गया। उसके बाद एसिटिक अम्ल, ये सबसे पहले जो आपको आता है उसको मिला लीजिए। शायद सिट्रिक अम्ल वो आप जानते हैं नींबू में पाया जाता है, ठीक है, तो सी का वन हो जाएगा। एंड सी एसिटिक अम्ल जो है वह सिरका में पाया जाता है, बी का फोर, बी का फोर हो जाएगा। एंड ब्यूटाइटिक, बस एक ही बचा है, ब्यूटाइटिक जो है दुर्गंध युक्त मक्खन में पाया जाता है, तो डी का टू हो जाएगा। तो थ्री फोर वन टू किसमें दिखाई दे रहा है, तो three four one two, option number D यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यहाँ पे भी सही मिलान करना है। तो यहाँ पे हार्मोन कौन है दोस्तों, तो आपको क्वेश्चन देखते ही समझ गए होंगे, टेस्टोस्टेरोन जो है एक हार्मोन है, तो ए का टू हो जाएगा। एंड एंजाइम इसमें कौन लग रहा है आपको, लाइपेज जो है एक एंजाइम है जो वसा का पाचन करता है, जो अग्नाशय से स्रावित होता है, तो बी का वन हो जाएगा। फास्फोलिपिड, तो यहाँ पे टू वन, टू वन कहाँ पे दिख रहा है आपका, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है। दो ही ऑप्शन लगाने में आपको सही आंसर आ गया। तो यहाँ पे आपके जो है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन हो गया, लाइपेज आपका एंजाइम हो गया, एंड फास्फोलिपिड लेसिथिन हो गया। फास्फोलिपिड क्या है, लेसिथिन, एंड बहुलक आपका पॉलीइथीन। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस है, मानव शरीर में विटामिन संचित रहता है। Where is vitamin stored in the human body. तो दोस्तों यकृत में यानी कि लीवर में, मानव शरीर में जो है यकृत यानी लीवर में विटामिन ए संचित रहता है। यह विटामिन वसा में विलेय एवं शरीर की वृद्धि में सहायक है। यह शरीर की उपकला ऊतक यानी एपिथेलियम टिश्यू को स्वस्थ रख, बनाए रखता है। इसकी कमी के कारण श्वास नली, पाचन नली, उपकलाएं रुग्ण हो जाती हैं और रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस, आंखों का शुष्क होना, कॉर्निया में श्वेत फुल्ली पड़ना आदि रोग हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, शुष्क बर्फ, यहाँ पे मिलान करना है आपको। तो यहाँ पे शुष्क बर्फ क्या है, शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो शुष्क बर्फ यहाँ पे ऑप्शन मैंने नहीं दिया है दोस्तों, भूल गई हूँ, तो हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं। तो शुष्क बर्फ क्या है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ए का थ्री हो जाएगा। एंड जीन थेरेपी क्या है? तो आपका जीन थेरेपी जो है रक्त रोगों का उपचार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे के जो बी का फोर हो जाएगा। एंड क्रायोनिक्स क्या है? तो क्रायोनिक्स जो है पुनर्जीवित करने हेतु जीवित पिंडों का जमना है, तो सी का टू हो जाएगा। एंड कोबाल्ट सिक्सटी क्या है? तो कोबाल्ट सिक्सटी के द्वारा कैंसर का उपचार होता है, तो डी का वन हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि विटामिन डी के सृजन में निम्न में से कौन पाया जाता है? Which of the following is involve in the creation of vitamin D. तो दोस्तों विटामिन डी जो है कि क्रिएशन में कैल्सीफेरॉल पाया जाता है। जैसे कि आप जानते हैं कि सभी का वैज्ञानिक नाम, विटामिन डी का वैज्ञानिक नाम कैल्सीफेरॉल है। ए का रेटिनॉल, बी का थायमिन, सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, डी का कैल्सीफेरॉल, ई का टेकोफेरॉल, के का फिलोक्विनोन, एच का बायोटिन। और यह वसा में घुलनशील और इसके कमी से रिकेट्स बीमारी हो जाता है और अस्थियाँ कोमल और टेढ़ी हो जाती हैं, बच्चों के दांत विलंब से उगते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि निम्न में से कौन संक्रमित मच्छर के काटने से नहीं होता है? तो दोस्तों यहाँ पे जो है पित्त ज्वर भी होता है, मलेरिया भी होता है, डेंगू भी होता है। प्लेग जो है नहीं होता, प्लेग जो है नहीं होता। मलेरिया जो है प्रोटोजोआ जनित रोग है। मलेरिया जो है एंड अमीबा, सॉरी दोस्तों, मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम परजीवी से होता है एंड इसका वाहक एनाफिलीज मच्छर होता है। जबकि आपका डेंगू जो है हड्डी तोड़ बुखार जिसे कहते हैं, बैकबोन फीवर, वो अर्बो वायरस के द्वारा होता है, एडिज एडिजाई एडिजाई मच्छर के काटने से। तो पित्त ज्वर, मलेरिया, डेंगू तीनों मच्छर के काटने से होता है। जबकि प्लेग जो है वह मच्छर के काटने से नहीं होता है। प्लेग, प्लेग आपका होता है या पास्चुरेला पेस्टिस बैक्टीरिया के कारण होता है। प्लेग जो है पास्चुरेला पेस्टिस बैक्टीरिया के कारण होता है।
यह आरबीसी यानी कोख को प्रभावित करता है। इसमें तीव्र ज्वर आदि इसके लक्षण होते हैं। यह चूहों या गिलहरी आदि में पाए जाने वाले पिस्सुओं से होता है, क्योंकि पिस्सुओं के शरीर में प्लेग का बैक्टीरिया रहता है। जेनोप्सिला कोप्स केओप्सिस प्लेग का सबसे भयानक पिस्सू है, क्योंकि यह आसानी से चूहे से मानव तक पहुंच जाता है। इस बीमारी में रोगी को बहुत तेज बुखार होता है और शरीर पर गिल्टियाँ निकल आती हैं, जबकि मलेरिया व डेंगू मच्छर से होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि जीव अंतःक्षेपक होता है, तो ऑर्गेनिज्म एंड एंडोक्राइन। दोस्तों जीव अंतःक्षेपक जो है यह एक वेदना रहित सुई विहीन अंतःक्षेपक है। क्या है? वेदना रहित और सुई विहीन, बिना दर्द का बिना सुई का चिकित्सा विधि है। इस तकनीक के तहत मरीज के शरीर में इंजेक्शन के माध्यम से इथिलीन डायलीन टेट्रा एसेटिक एसिड का प्रवेश प्रवेश कराया जाता है। यह रासायनिक अम्ल रक्त धमनियों में रुकावट के कारण बनने वाले कोलेस्ट्रॉल अथवा कैल्शियम को शरीर से बाहर निकालकर मरीज को जीवनदान प्रदान करता है। इसकी मदद से हृदय रोगों के साथ साथ गैंग्रीन, अल्जाइमर रोग, पार्किंसन रोग, किडनी तथा पित्त की थैली की पथरी, मोतियाबिंद, किडनी, मधुमेह, अल्सर आदि का इलाज किया जाता है। इसके द्वारा जीर्णता की प्रक्रिया को टाला जा सकता है और मरीज को स्वस्थ किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस ओलंपिक में सबसे पहले ओलंपिक मशाल जलाई गई थी? In which Olympic was the Olympic torch first lit? सबसे पहले दोस्तों जलाया गया था उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड में। ठीक है, यहाँ पे उन्नीस सौ छत्तीस नहीं दिया है, एम्स्टर्डम हॉलैंड में सबसे पहले ओलंपिक मशाल ज्वाला स्टेडियम इंग्लैंड हॉलैंड में मुख्य हॉलैंड के मुख्य द्वार पर ज्वाला स्टेडियम के मुख्य द्वार पर जलाई गई थी। फिर इसको उन्नीस सौ बत्तीस में पुनः अपनाया गया, बट आधिकारिक रूप से प्रथम बार जलाया गया उन्नीस सौ छत्तीस बर्लिन ओलंपिक में, जहां पे ओलंपिक मशाल को ओलंपिया से लेकर सभी महाद्वीपों से होते हुए ओलंपिक के आयोजन स्थल पर लाकर ज्वाला प्रज्वलित करने की शुरुआत हुई। कार्ल डाइम ने मशाल दौड़ का प्रस्ताव पारित किया था। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो यहाँ पे आपको देखना है दोस्तों, green green park stadium Kanpur Bharat में है, तो यही आपका सही सुमेलित है। उसके अलावा जो है Melbourne cricket stadium Napier New Zealand में नहीं है दोस्तों, यह आपका ऑस्ट्रेलिया में है, गलत है। गद्दाफी स्टेडियम जो है पाकिस्तान लाहौर में है, कराची में नहीं है। लॉर्ड्स क्रिकेट स्टेडियम जो है डरबन दक्षिण अफ्रीका में नहीं है, यह लंदन के सेंट जॉन वुड में है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सही मिलान करना है आपको। मलेरिया से क्या होता है दोस्तों? मलेरिया जो है आरबीसी को खत्म कर देता है, डेंगू जो है आपका प्लेटलेट्स को खा लेता है। ये आपको याद रखिएगा, दोनों मच्छर से फैलते हैं, बट मलेरिया जो है वो आरबीसी को ख़त्म करता है और जो डेंगू होता है वो प्लेटलेट्स को खाता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देने योग्य बातें हैं, ध्यान से इसको मिलाइएगा। तो मलेरिया जो है रक्त कोशिकाओं को खाता है, ठीक है, तो एक ऑफ फाइव हो गया। एंड फाइलेरिया जो है, फाइलेरिया जो है लसिका ग्रंथि को खाता है। फाइलेरिया के जो कीटाणु होते हैं तो लसिका ग्रंथि को खाते हैं, बी का फोर हो जाएगा। एंजीफेलाइटिस, एंजीफेलाइटिस जो है मस्तिष्क को प्रभावित करता है, तो सी का टू हो जाएगा। ल्यूकेमिया जो है, जो ल्यूकेमिया होता है इसमें बोन मैरो को खत्म होता है या बोन मैरो प्रभावित होता है, तो डी का वन हो जाएगा। तो four five four two one, five four two one कहाँ पे दिखाई दे रहा है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मलेरिया तथा डेंगू निम्न में से क्या उभयनिष्ठ है? दोनों में क्या उभयनिष्ठ है? दोनों में उभयनिष्ठ मतलब सिमिलर क्या है? Which of the following is common between malaria and dengue. दोनों में कॉमन चीज़ें हैं कि ये मच्छर के द्वारा फैलता है, ठीक है, मच्छर प्रजाति के। सब फर्क बस इतना है कि जो डेंगू होता है वायरस के द्वारा फैलता है। डेंगू जो है हड्डी तोड़ बुखार, बैकबोन फीवर जो अर्बो वायरस के द्वारा होता है और एडिज एडिप्टाई मच्छर के काटने से फैलता है। जबकि जो मलेरिया होता है वो प्रोटोजोआ जनित रोग है। जो मलेरिया होता है वह प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ के द्वारा फैलता है। इसका वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, थायमीन है, यहाँ पे थायमिक हो गया है। थायमीन जो है दोस्तों विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है। थायमीन विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है। बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं रासायनिक नाम। अब बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी सेवन का निकोटीन निकोसिनेमाइड या बी ट्वेल्व को हम साइनोकोबालामिन कहते हैं। और विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन डी कैल्सीफेरॉल, इन सभी के अगर vitamin A B C D E K and G H जो है एंड जो बी बी कॉम्प्लेक्स है, सभी के रासायनिक नाम और उसके होने वाले रोगों को डिटेल में जानने के लिए आप हेल्थ एजुकेशन वाले Playlist में जाइए, वहाँ सभी डिटेल में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ट्वेंटी है कि गोल कृमि नीमटोड से होने वाला रोग है। दोस्तों गोल कृमि नीमटोड से फाइलेरिया रोग हो जाता है।
कौन सा रोग? फाइलेरिया रोग हो जाता है। यह अनेक प्रकार के सूत्र कृमियों के कारण होता है, जिसे प्रमुख फाइलेरिया ब्रैंकोप्टाई और लोमालोचा है। मलेरिया की भांति ये जीवाणु भी मादा क्यूलेक्स फैटिगस मच्छर के शरीर में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, मनुष्य के अंगों में से हानिकारक विकिरणों से सबसे कम सुप्रभावित अंग है। Among the human organs which organ is least susceptible to harmful radiations. तो दोस्तों मनुष्य के अंगों में से हानिकारक विकिरणों से सबसे कम जो सुप्रभाव्य है वो कौन सा है? तो वह अंग है आपका मस्तिष्क। ठीक है, तो मनुष्य के अंगों में से हानिकारक विकिरणों से सबसे कम सुप्रभावित अंग मस्तिष्क है। सबसे अधिक प्रभावित होता है आंख पर पड़ता है, उसके बाद हृदय पर, उसके बाद आंत, फिर अन्य अंगों पर पड़ता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, यहाँ पे स्टेटमेंट पेज पे है। कथन ए है कि कुछ जीवाणु अपना भोजन संश्लेषित कर ले कर सकते हैं। तो बात सही है, कुछ जीवाणु जो है अपना भोजन संश्लेषित कर लेते हैं। इन जीवाणुओं में हरा पदार्थ जो हरित लवक कहलाता है वो पाया जाता है। तो यहाँ पे पहला तो सही है ए, आर सही नहीं है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए सही है किंतु आर गलत है, क्योंकि जीवाणु जो है परपोषी प्रोकैरियोटिक कोशिका से बना होता है। जैसे कोशिका दो प्रकार का होता है, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक क्या होता है? जिसके केंद्र में केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस नहीं होता है। और यूकैरियोटिक क्या होता है? जिसके केंद्र में केंद्रक होता है, न्यूक्लियस होता है। जैसे मानव हो गया, पेड़ पौधे हो गया, ये यूकैरियोटिक हैं। जीवाणु प्रायः एक कोशिकीय होते हैं, इनका आकार बहुत छोटा होता है। इनको सर्वप्रथम एंटन वान लीवेनहॉक ने देखा था, इन्होंने जीवाणु नाम दिया था इनका। इनकी कोशिका भित्ति पॉलीसैकेराइड, लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। इसमें ल्यूकोथेप्टाइड, एनिलिन तथा डाइनिनोपीमेलिक अम्ल भी पाए जाते हैं। कोशिका भित्ति के चारों ओर स्माहक की परत भी पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, आपको यहाँ पे मिलान करना है कि विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है? कोबाल्ट। ए का हो जाएगा टू आपका, ए का क्या हो जाएगा? टू। साइनोकोबालामिन एक ही विटामिन है जिसमें जो है आपका कोबाल्ट धातु, कोबाल्ट पाया जाता है। हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? लोहा पाया जाता है, तो बी का फोर हो जाएगा। क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है? तो क्लोरोफिल मैग्नीशियम में पाया जाता है, सी का वन हो जाएगा। पीतल जो है तांबा को कहते हैं, डी का थ्री हो जाएगा। इस प्रकार two four one three, two four one three, option number A यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो श्वास गति क्या हो जाती है? When the concentration of oxygen in the blood decrease decreases the breathing rate. तो दोस्तों जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता कम होगी तो उस समय क्या होगा, हमारी जो श्वास गति होती है बढ़ जाएगी, ठीक है, बहुत तेज हो जाएगी। जैसे आप दौड़ते हैं, दौड़ दौड़ते हुए कुछ समय के बाद अब आपको ऐसा लगता है कि अब हम नहीं दौड़ पाएंगे और ऑक्सीजन की कमी होने लगती है हमारे रक्त में, तो आप बहुत तेज तेज सांस लेते हैं जिससे आप उसकी भरपाई कर सकें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, असुरक्षित पेयजल और बुरी सफाई द्वारा विकासशील देशों में उत्पन्न तीन संचरणी रोग कौन सा है? तो दोस्तों इसमें तीन संचरणी रोग हैं आपके, मलेरिया जैसे कि नदी नदी नालों में गंद पानी की गंदगी के कारण उत्पन्न होता है, उससे मच्छर, मलेरिया हो गया, तीव्र प्रवाहिका एंड सिस्टोसोमियासिस फैलता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्न में से कौन पोटेशियम अल्पता से संबंध है? दोस्तों पोटेशियम क्या करता है, हमारे जो मांसपेशियों को संकुचन और में मदद करता है और हमारे जो सूचनाएं हैं मस्तिष्क तक पहुंचाने में मदद करता है। तो पोटेशियम अल्पता से संबंध है, तो पोटेशियम की कमी से जो है हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाएगा? तो यहाँ में गुर्दा क्षति तथा पेशीय लकवा हो जाएगा, किडनी डैमेज हो जाएगा एंड मसल्स पैरालिसिस हो जाएगा। पोटेशियम शरीर के लिए आवश्यक खनिज तत्व है। इसके स्रोत या इसमें मांस, दूध, अनाज, फल और सब्जियों में पाया जाता है। इसका महत्व अम्ल क्षार संतुलन, जल संतुलन तथा तंत्रिकाओं के कायकी से है। इसकी कमी से उच्च रक्तचाप, पेशियों की दुर्बलता, पैरालिसिस का खतरा होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह कौन सा विटामिन होता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व, जिसका वैज्ञानिक नाम साइनोकोबालामिन है, इसलिए इसमें कोबाल्ट धातु ज़्यादा पाया जाता है क्योंकि इसमें कोबाल्ट उपस्थित रहता है। यह लाल रक्त कणों यानी आरबीसी को आवश्यक प्रोटीन प्रदान करता है और इसी कमी से एनीमिया हो जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हीमोग्लोबिन के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो दोस्तों हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है, आयरन, ठीक है, और यह रक्त में ऑक्सीजन का वाहक है, बात सही है, ये और टू दोनों सही है। यह रक्त को लाल रक्त प्रदान करता है, यह भी सही है। वन टू थ्री सही है, तो one two three option number B यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, वर्ष 2022 का फुटबॉल वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया जाएगा? Where is the two thousand twenty two football world cup be held? दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप जो है फीफा वर्ल्ड कप हुआ था तेरह जुलाई 1930 में उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में, और बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप आपका 2022 में दोहा कतर में हुआ था, ये हो चुका है। और नेक्स्ट जो है आपका 2026 में तेईसवां फीफा वर्ल्ड कप संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा में होगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, भारत ने किस वर्ष हॉकी का एकमात्र वर्ल्ड कप जीता? दोस्तों भारत ने 1975 में हॉकी का एकमात्र वर्ल्ड कप जीता। यह विश्व कप मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित किया गया था। फाइनल में भारत ने पाकिस्तान को हराकर यह खिताब जीता था। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, प्रथम क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन किया गया था। तो आप सबको पता है प्रथम क्रिकेट वर्ल्ड कप 1975 में शुरू हुआ और महिला वर्ल्ड कप क्रिकेट का जो 1974 में शुरू हुआ। तो प्रथम क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है वह इंग्लैंड में 1975 में स्टार्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, फीफा का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों फीफा जिसका फुल फॉर्म है federation international de football association, यह विश्व में अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैचों का संचालन कराने वाली संस्था है। इसकी स्थापना 21 मई 1904 पेरिस फ्रांस में हुआ था और इसका मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। तो यहाँ पे ज्यूरिख स्विट्जरलैंड आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। और प्रथम अध्यक्ष जी श्री गुरिन फ्रांस के थे और वर्तमान अध्यक्ष गियानी इन्फेंटिनो है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, Indian Institute of Naturopathy and Yogic Science स्थित है। दोस्तों इसका जो मैंने सर्च किया तो इसका आंसर जो है अयोध्या उत्तर प्रदेश आया, बट यहाँ पे आंसर दिया है पुणे। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो है आप आंसर ढूंढिएगा, ये राइट है पुणे की अयोध्या यूपी राइट है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस तैंतीस है, चौंतीस है दोस्तों कि लेसर बीम का उपयोग होता है। तो दोस्तों लेसर बीम का उपयोग जो है वो आँखों की चिकित्सा में होता है। लेसर बीम का उपयोग आँखों के मोतियाबिंद के ऑपरेशन के इलाज के लिए किया जाता है। आजकल बिना ऑपरेशन के इलाज के लिए अर्थात बिना चीर फाड़ के ऑपरेशन के लिए लेसर बीम का उपयोग कैंसर, किडनी स्टोन, ट्यूमर आदि के ऑपरेशन में किया जा रहा है।
क्वेश्चन नंबर है पैंतीस है कि कोलेस्ट्रॉल एक है, तो कोलेस्ट्रॉल दोस्तों एक प्रकार का स्टेरॉयड है। कोलेस्ट्रॉल एक प्रकार का स्टेरॉयड है। यह रक्त में पाया जाने वाला पीले रंग का एक मोम जैसा वसीय पदार्थ है। यह पदार्थ जब रक्त में अधिक हो जाता है तो रक्त नलिकाओं में थक्का सा बनकर रक्त प्रवाह में अवरोध उत्पन्न करता है और इसी की ज़्यादा जम जाने से हार्ट अटैक आता है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो कोलेस्ट्रॉल होता है दो प्रकार का होता है, एलडीएल और एचडीएल। एलडीएल मतलब लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो हमारे लिए अच्छा नहीं होता, बैड कोलेस्ट्रॉल है। और जो एचडीएल होता है हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो हमारे लिए अच्छा होता है, गुड कोलेस्ट्रॉल है। हमारे बॉडी में गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ेगा तो सही है, और जो, आ, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है एलडीएल की मात्रा अगर बढ़ेगा तो हमारे लिए खतरा हो सकता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, एक मनुष्य दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे रक्त, रक्त की आवश्यकता होती है और किंतु उसके रक्त की परीक्षण करने का समय भी नहीं है, तो उसमें कौन सा रक्त समूह उसे दिया जा सकता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं ए बी सर्वदा सर्वग्राही है, सबका ले सकता है। ओ सर्वदाता है, जिसमें ओ माइनस जो है सर्वदाता होता है, ओ प्लस नहीं होता है। ओ माइनस का मतलब जिसमें आर एच फैक्टर नहीं होता है, तो ओ माइनस हम उसको दे सकते हैं, बिना बिना किसी परीक्षण के किसी को भी प्रदान किया जा सकता है। ठीक है, यूनिवर्सल डोनर है। तो ये था आज के सेशन में छत्तीस एम सी की क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कोई डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, और उस डाउट को मैं अगले वीडियो में जो है क्लियर कर देती हूँ। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।